Hello student, S N professional classes से मैं अहमद गुप्ता आज आपके लिए लेके आऊँ आपके आने वाले नेक्स्ट pgt commerce एग्जामिनेशन के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का संकलन। तो चलिए स्टूडेंट देखते हैं कौन कौन से आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, वित्तीय विवरण शब्द में शामिल होगा। ऑप्शन दिए गए हैं, तो चारों ऑप्शन में जो करेक्ट आंसर है वो दिया है आपका I, income statement, option number चार इसका करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, innovation theory of entrepreneurship was propounded by, उद्यमिता का नव परिवर्तन सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? Max Weber, Schumpeter, David C McClelland या इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है शुम्पीटर, ऑप्शन नंबर टू इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, trend ratio and trend percentage are used in, रुझान अनुपात और रुझान प्रतिशत का उपयोग किया जाता है गतिशील विश्लेषण के लिए, स्थैतिक विश्लेषण के लिए, क्षैतिज विश्लेषण के लिए या लंबवत विश्लेषण के लिए। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है स्थैतिक विश्लेषण के लिए, ऑप्शन नंबर टू इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, गलत कथन को चूजने के लिए बता रहा है, चूज इनकरेक्ट स्टेटमेंट। क्या कहता है कि ऋण इक्विटी अनुपात के लिए सामान्य नियम क्या है? दो अनुपात एक। तरल अनुपात को त्वरित अनुपात के रूप में भी जाना जाता है। सकल लाभ अनुपात का अर्थ सकल लाभ और शुद्ध बिक्री का अनुपात है, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन में हमारे को बेटा गलत ऑप्शन बताना था, तीनों ही ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हैं, अर्थात इसके अंदर हमारे को जो गलत क्वेश्चन बताना है तो गलत इस तीनों में से कोई नहीं है, अर्थात ऑप्शन नंबर चार इसका सही आंसर हो जाएगा, उपरोक्त में से कोई भी नहीं, क्योंकि तीनों ही पॉइंट ठीक है। Rule of thumb for debt debt equity ratio के लिए रूल ऑफ थंब क्या है? दो रेशो एक है। लिक्विड रेशो को हम क्विक रेशो के नाम से भी जानते हैं, और ग्रॉस प्रॉफिट रेशो का मतलब होता है gross profit to net sale. चलिए अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे से पूछ रहा है, सेम इसी पैटर्न पे क्वेश्चन है, हमारे को दिए गए ऑप्शन में से गलत कथन चूज करके बताना है। तो क्या कह रहा है, करंट रेशो को, चालू अनुपात को कार्यशील पूंजी समान अनुपात भी कहते हैं, कार्यशील पूंजी अनुपात समान है, बिल्कुल ठीक ऑप्शन दिया गया है। नेक्स्ट है, चालू अनुपात जो है तरलता अनुपात है, करंट रेशो क्या है, लिक्विडिटी रेशो है, बिल्कुल ठीक है। और चालू अनुपात के लिए सामान्य नियम क्या है, rule of thumb for current ratio is two ratio one, ये भी बिल्कुल ठीक है। हमारे को बताना था इसमें से गलत कौन सा है, तो गलत कोई सा भी नहीं है, ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, उपरोक्त में से कोई भी नहीं। चलिए अब इसके बाद नेक्स्ट जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा त्वरित संपत्ति में शामिल नहीं होगा? क्या कह रहा है कि लिक्विड एसेट, निम्न में से कौन सा क्विक एसेट या लिक्विड एसेट में शामिल नहीं होगा? तो बेटा बैंक में नकदी को शामिल किया जाता है, हस्तगत रोकड़ को भी शामिल किया जाता है, ट्रेड रिसीवेबल को भी किया जाता है, लेकिन प्रीपेड एक्सपेंसेस को क्विक एसेट या लिक्विड एसेट की श्रेणी में शामिल नहीं किया जाता, अर्थात ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे को निम्न जो सूचनाएं दी गई हैं इसमें से गलत ऑप्शन चूज करके बताना है कि गलत कौन सा है। ऑप्शन दिया गया है पीवी अनुपात योगदान और बिक्री के बीच संबंध को दर्शाता है, बिल्कुल ठीक है। पीवी अनुपात प्रतिशत के रूप में व्यक्त किया जा सकता है, बिल्कुल ठीक है। सुरक्षा का मार्जिन वास्तविक बिक्री और बीईपी के बीच का अंतर को बताता है, यह बिल्कुल ठीक है। हमारे को इसमें गलत ऑप्शन बताना है। बचा अब इसमें कौन सा है? चौथा ऑप्शन। चौथा ऑप्शन क्या कह रहा है कि बिक्री की मात्रा में वृद्धि के साथ पीवी अनुपात में भी सुधार होता है, यह कथन गलत है। अर्थात दिए हुए क्वेश्चन में हमारे से गलत स्टेटमेंट पूछा है, तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंगली जो सही आंसर है वो चार आ जाएगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे से पूछा गया है, marketing से संबंधित क्वेश्चन है। फोर पी, जो marketing के फोर पी है वो किसने दिए थे, किसने विकसित किए थे? तो मैं समझता हूँ ये क्वेश्चन का तो मैक्सिमम बच्चे सही आंसर बता देंगे। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है मैकार्थी, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है आपसे, द्वितीयक प्रतिभूति बाजार की सुरक्षा और अखंडता को मजबूत करने के लिए सेबी द्वारा निर्धारित ब्रोकर के लिए अधिकतम इंट्राडे सीमा क्या है? ऑप्शन दिए गए हैं एक दो तीन चार। तो इसमें से जो करेक्ट आंसर है वो है आधार पूंजी और अतिरिक्त पूंजी का तैंतीस पॉइंट तैंतीस गुना, ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर है। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैलेंस शीट का रूप है। बैलेंस शीट का रूप कैसा होता है? क्षैतिज या खड़ा, क्षैतिज या ऊर्ध्वाधर या क्षैतिज और लंबवत। तो इस क्वेश्चन का जो बेटा करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर थर्ड, क्षैतिज या ऊर्ध्वाधर, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों में से कोई सा भी हो सकता है। ऑप्शन नंबर थ्री इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, डैनहोफ के अनुसार डैनहोफ के अनुसार उद्यमियों को वर्गीकृत किया जा सकता है दो भाग में, तीन में, चार में या छः में। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है चार भाग में, ऑप्शन नंबर थ्री इसका करेक्ट आंसर है। और आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना कि बेटे ये चार कौन कौन से, देखते हैं सबसे पहले इस क्वेश्चन का कौन करेक्ट आंसर देता है। इसके बाद आपको नेक्स्ट क्वेश्चन है सेल्स माइनस बीपी। बीपी बीईपी वह बिंदु है जिस पर, ये लाइन जो है किसी और क्वेश्चन की आ गई है, इसे इग्नोर करेंगे। बीपी वह बिंदु है जिस पर क्या कह रहा है कि न्यूनतम लाभ है, न्यूनतम हानि होती है, अधिकतम लाभ होता है, या ना तो कोई लाभ होता है और ना ही कोई हानि। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर चार कि ब्रेक इवन पॉइंट कौन सा पॉइंट होता है। ब्रेक इवन पॉइंट वह पॉइंट है जिस पर ना तो कोई प्रॉफिट होता है और ना ही कोई लॉस होता है, एट पार स्थिति को कहते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, गलत कथन चूज करके बताना है इसके अंदर। बिक्री मूल्य बढ़ाकर पीवी अनुपात में सुधार किया जा सकता है, बिल्कुल ठीक है, किया जा सकता है। इसके बाद नेक्स्ट है, बीईपी पर योगदान मार्जिन परिवर्तनीय लागत के बराबर होता है, यह गलत कथन गलत है। और क्वेश्चन में हमारे से गलत कथन नहीं पूछा था, तो इसके अकॉर्डिंगली क्वेश्चन का आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा, यही इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट ऑप्शन एक बार देख लेते हैं, ब्रेक इवन विश्लेषण मूलतः स्थैतिक विश्लेषण है, बिल्कुल ठीक है। और निश्चित लागत को कम करके सुरक्षा के मार्जिन में सुधार किया जा सकता है, बिल्कुल ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर टू, क्या कि बीपी पर योगदान मार्जिन परिवर्तन लागत के बराबर होता है, यह कथन गलत है। चलिए अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिक्री का अधिशेष परिवर्तनीय लागत पर कहलाता है, क्या कहलाएगा ये? ऑप्शन नंबर दिए गए हैं इसके अंदर, लाभ, निश्चित लागत, सुरक्षा का मापदंड या योगदान। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर चार, योगदान। चलिए अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सुरक्षा का मापदंड है, मार्जिन ऑफ सेफ्टी क्या कहलाता है? तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है जो आपको ऊपर दिया गया था यहाँ पर, सुरक्षा का मापदंड क्या कहलाता है, मार्जिन ऑफ सेफ्टी किसके बराबर होता है, ये सेल्स माइनस बीईपी के बराबर होता है। क्या है, चौथा ऑप्शन आएगा इसका जो करेक्ट आंसर है सेल्स माइनस बीईपी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रत्यक्ष विदेशी निवेश के अंतर्गत एक विधि नहीं है? ऑप्शन नंबर दिए गए हैं वन टू थ्री फोर। तो बेटा इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है वैश्विक डिपॉजिटरी रसीद, जीडीआर, शॉर्ट में बोल देंगे ग्लोबल डिपॉजिटरी रिसिप्ट। चलिए अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बहुपक्षीय निवेश गारंटी एजेंसी मीगा यानी कि मल्टीलेटरल इन्वेस्टमेंट गारंटी एजेंसी का क्या कार्य है इसके अंदर, इस क्या है ये? तो बेटा हमारे को बताना है। एक तो इस क्वेश्चन की कई बार है, देखा गया है कि फुल फॉर्म पूछ लेता है आपसे, तो आप इसकी फुल फॉर्म को भी अच्छे से याद करके जाएंगे। और यह क्या है, मीगा क्या है? यह विश्व बैंक की एक सहयोगी संस्था है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा ऑप्शन नंबर चार। चलिए इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, 1960 में ह्यूमन साइड ऑफ एंटरप्राइज पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई थी? Rensis Likert, Peter Drucker, Douglas McGregor या एल्टन मेयो। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है Douglas McGregor, option number three इसका करेक्ट आंसर है बेटा। चलिए अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, मुद्रा बाजार साधन के रूप में वाणिज्यिक पत्र, जिसको शॉर्ट में हम कॉमर्शियल पेपर भी बोलते हैं, सीपी, को डैश पर बाजार में पेश किया गया था। ये पहली बार कब बाजार में प्रवेश किए गए थे? ये एक जनवरी 1990 को बाजार में प्रवेश कराए गए थे। ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरबीआई हर साल डैश को वित्तीय साक्षरता सप्ताह आयोजित करता है। तो यह कब से करता है? यह 2016 से करता है। तो ऑप्शन नंबर टू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका आरबीआई से संबंधित। तो इस क्वेश्चन क्या क्वेश्चन कह रहा है कि आरबीआई मुख्यालय के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो क्या दिया हुआ है क्वेश्चन में? शुरुआत में आरबीआई का मुख्यालय कलकत्ता में था, बिल्कुल ठीक है। फिर इसके बाद कह रहा है कि 1937 में आरबीआई मुख्यालय स्थायी रूप से मुंबई स्थानांतरित कर दिया गया था, यह भी बिल्कुल ठीक है। अब क्वेश्चन में पूछ क्या रहा है, हमारे को सही विकल्प चुनने के लिए बता रहा है। तो दोनों ही विकल्प, विकल्प एक और ये विकल्प दो, दोनों ही ठीक हैं। तो इसके अनुसार जो हमारा करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन नंबर थ्री आएगा, बोथ वन एंड टू, ये क्या है हमारे ठीक आंसर हैं।
तो ये थे कुछ आज के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। इसी प्रकार के अपडेट प्राप्त करने के लिए चैनल के साथ जुड़े और साथ ही साथ इस वीडियो को अपने अन्य मित्रों के साथ जरूर शेयर करें ताकि वो भी इसका बेनिफिट ले सकें। मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेक्शन में, तब तक के लिए bye bye student and best of luck for your examination.